कनाडा को एक बहुत बड़ा झटका भारत और फ्रांस मिलकर दे रहे हैं और ये झटका है करीब दस बिलियन डॉलर का सालाना। जानेंगे ऐसा कौन सा फैसला ले लिया है फ्रांस ने और फ्रांस ने इसका ऐलान भी कर दिया है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ मालदीव के राष्ट्रपति को भारत से सदियों पुरानी दोस्ती याद आ रही है। मालदीव के राष्ट्रपति ने संदेश भेजा और भारत को दोस्ती याद दिलवाई है। आखिर मालदीव के राष्ट्रपति रातों रात बदल क्यों रहे हैं? क्या अमेरिका की एंट्री की वजह से अमेरिका की मालदीव में हो रही है एंट्री? जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है। C I S news network के इस एपिसोड में जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। भारत और फ्रांस के बीच में सिर्फ रणनीतिक साझेदारी नहीं है, बल्कि ये कहें कि दोनों एक दूसरे के लिए कई सारी ऐसी चीजें करते हैं जो कूटनीतिक रूप से एक लिमिट के बाहर की चीज होती है। समय पर फ्रांस हमेशा ही काम आया है भारत के और वही होता हुआ इस वक्त भी दिख रहा है। हमने कल ही आपको एक खबर दी थी और इस खबर में हमने आपको बताया था कि कनाडा जाने वाले भारतीय छात्रों में छियासी प्रतिशत तक की गिरावट आई है और अब कनाडा ने अपनी इज्जत बचाने के लिए एक लिमिट लगा दिया है कि अगले दो साल तक हम ज़्यादा छात्रों को नहीं लेंगे। और इन सब के बीच में भारत का इरादा क्या है वो साफ-साफ दिख रहा है। स्क्रीन पर एक ट्वीट देख रहे हैं आप, ये ट्वीट किया गया है इमैनुअल मैक्रोन के द्वारा, यानी कि फ्रांस के राष्ट्रपति के द्वारा, और इन्होंने कहा है कि हम तीस हजार छात्रों को लेने की तैयारी कर रहे हैं भारत से। फ्रांस के साथ एक दिक्कत है। क्या दिक्कत है? वहाँ पढ़ना अब तक उन्हीं के लिए ज़्यादा सुविधाजनक होता था जिन्हें फ्रेंच आता है, पर अब अभी आप कहेंगे कि मात्र तीस हजार स्टूडेंट को क्यों लेने की बात कर रहा है फ्रांस, तो सबसे बड़ी बात यह है कि ये इस तरीके की फैसिलिटी बनाने की कोशिश कर रहे हैं जहां पर भारतीय छात्र जाकर पढ़ सके, वो छात्र भी जिन्हें फ्रेंच नहीं आता है। और ये कोई आसान काम नहीं है, इसलिए माना जा रहा है कि शुरुआती दौर में ये तीस हजार छात्रों को एंट्री देंगे, उसके बाद इस टारगेट को और भी ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे। हालांकि ये धीरे धीरे शुरुआत है। भारत कनाडा से दूर जाना चाहता है। कनाडा की इकोनॉमी को जो भारत से मदद मिलती थी उस मदद को भी भारत हटाना चाहता है और कहीं ना कहीं ये चीज़ सफल होती हुई भी दिख रही है। भारतीय छात्रों को यूरोपीय देशों में एक जगह मिलेगा और दूसरी बड़ी बात है कि कनाडा अगर हमारे लिए गड्ढा खोदता है तो कम से कम उस तक पैसे नहीं पहुंचेंगे। खैर, ये भारत का एक बहुत ही बढ़िया वाला निर्णय है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ मालदीव के राष्ट्रपति के तरफ से एक संदेशा आता है और मालदीव के राष्ट्रपति का ये संदेशा छब्बीस जनवरी के उपलक्ष्य में आता है। और आपको बता दें, सबसे बड़ी बात यह है कि मालदीव के राष्ट्रपति ने जो भाषा इस्तेमाल करी है वो भाषा गजब की है। इन्होंने कहा है कि मैं भारत सरकार और वहाँ के नागरिकों को शुभकामनाएं देता हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ कि भारत और मालदीव के बीच सदियों से चली आ रही दोस्ती आने वाले समय में और मजबूत होगी। मैं भविष्य में भारत सरकार और लोगों के लिए लगातार शांति और विकास की कामना करता हूँ। सिर्फ इतना ही नहीं, इनके विदेश मंत्री का भी बयान आया और स्क्रीन पर आप उनके ट्विटर पर दिए गए बयान को देख सकते हैं, जिस बयान में उन्होंने क्या कहा कि अपने जो समकक्ष हैं डॉक्टर एस जयशंकर, उन्हें संबोधित करते हुए इन्होंने कहा कि मैं बधाइयां देता हूं और भारत के फ्रेंडली लोगों को भी, और मैं कॉन्फिडेंट हूं कि हमारी क्लोज बॉन्डिंग दोस्ती की, सहयोग की आने वाले सालों में और भी ज़्यादा बढ़ेगी और भी ज़्यादा आगे बढ़ेगी। अब दो चीज़ें हो सकती है, एक तो आप जब ताना देते हो किसी को तब इस तरह का लैंग्वेज कि देखो मैं तो कर कुछ और रहा हूँ, बोल कुछ और रहा हूँ, और दूसरी चीज़ कि अंदर से घबराए हुए हो अपने ही किए गए कामों के द्वारा। तो अभी का सीन क्या है, जैसे ही मालदीव ने चाइना के स्पाई शिप को एंट्री दे दी है, उसका असर होना शुरू हो गया है। विपक्षी दल यहाँ पर खिलाफ में खड़े हो गए हैं और खिलाफ में खड़े होकर इन्होंने ये स्टेटमेंट दे दिया है कि मौजूदा सरकार भारत के खिलाफ काम कर रही है और जिस तरीके से काम कर रही है और जिस तरीके से चीज़ों को गोपनीय रखा जा रहा है, ये आने वाले भविष्य के लिए बहुत बड़ा खतरा है। आप देखेंगे जितने पुराने नेता थे, यहाँ तक कि इब्राहिम सोलिह, नसीद, इन सब ने भारत को विश किया है गणतंत्र दिवस का और अपनी दोस्ती वाली इमोजी बनाई हुई है। यहाँ पर स्क्रीन पर देखिए, अहमद अदीब हो, इब्राहिम मोहम्मद सोलिह हो या फिर नसीद ही क्यों ना हो, इन्होंने बहुत ही बढ़िया से भारत को विश किया है। अब असली मामला क्या है, क्यों परेशान हो रहे हैं मालदीव के राष्ट्रपति, तो आपको बता दूं, हमने आपको एक खबर दी थी और इस खबर में बताया था कि ये जो तस्वीर भी दिखाई थी और कहा था टॉप यू एस के अधिकारी सीधे सीधे मिल रहे हैं मुइजू से। ये हैं कौन? अमेरिका के इंडो पैसिफिक कमांड के कमांडर हैं और इन्होंने सीधे सीधे ये मुलाकात की। मैंने उस वक्त भी कहा था ये मुलाकात बहुत महत्वपूर्ण है और बहुत ज़्यादा रंग लाएगी। अब कारण क्या है तो आपको बता दें, दिसंबर महीने में मिंट की एक खबर देख सकते हैं, भारत और अमेरिका ने तय किया कि हम पैसिफिक आइलैंड के लिए यहाँ पर टीम अप हो जाएंगे, यानी एक टीम बनकर काम करेंगे इंडो पैसिफिक में। दूसरी तरफ ये खबर इक्कीस जनवरी की है जिसमें आप देख सकते हैं इस तस्वीर में भी यही कहा गया कि भारत और अमेरिका चाइना के आक्रामक प्लान को हिंद महासागर क्षेत्र में काउंटर करने के लिए एक दूसरे की मदद करेंगे। अब यहाँ पर ये ताज़ा खबर देखिए, ये खबर कब की है? पच्चीस जनवरी दो हज़ार चौबीस। C D S general Anil Chauhan और अमेरिका के इंडो पैसिफिक कमांड के हेड आपस में यहाँ की सिक्योरिटी को लेकर डिस्कशन करते हैं, जो चैलेंजेस हैं उनको लेकर डिस्कशन करते हैं। और ये डिस्कशन कब हो रहा है? उस मुलाकात के बाद हो रहा है जो मुइजू से इंडो पैसिफिक के कमांड अफसर ने करी थी। मतलब कि इसी अफसर ने पहले मुइजू से मुलाकात करी और अब यहाँ पर इनसे बातचीत हो रही है। अब आपके मन में ख्याल आएगा कि यूं ही मन में सोच लिया, मन में सोच सोच कर आपने ताने बाने जोड़ दिए, तो नहीं, आपको बताती हूँ। स्क्रीन पर एक ट्वीट देखिए, सीनेटर मार्को रूबियो का ये ट्वीट है और इसमें ये क्या कहते हैं? इसमें ये कहते हैं कि चाइना का जो अनलॉफुल और आक्रामक प्रेजेंस है इंडो पैसिफिक में, ये ठीक नहीं है। और इन्होंने आगे कहा कि हमें इन्हें काउंटर करने के लिए अपने आप को एडवांस करना होगा। बाद में सीनेटर मार्को रूबियो ने मुइजू की एक तस्वीर भी ट्वीट करी। अब यहाँ पर आपको देखकर समझ में आ रहा होगा कि अमेरिका अब धीरे धीरे मालदीव में इंटरेस्ट ले रहा है। अब आप सोचेंगे ये भारत की वजह से ले रहा है, जी नहीं, ये भारत की वजह से नहीं ले रहा है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, अमेरिका ने पहले भी मालदीव के ऊपर प्रतिबंध लगा रखा था, उनके बीस लोगों के ऊपर अलकायदा और I S I S के रिलेशन होने के नाम पर। और यही डर लग रहा है कि यहाँ एक बार फिर से अलकायदा I S I S का गढ़ न बन जाए, इसलिए अमेरिका यहाँ पर ध्यान दे रहा है। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।